गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम चैप्टर शुरू करते हैं अपना हमारे आसपास के पदार्थ, प्लांट्स अराउंड अस। आज इस लेसन में हम अपने चारों तरफ पेड़ पौधों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। कुछ पौधे छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, कुछ झाड़ियाँ होती हैं, है ना। हम अपने आसपास अनेक पेड़ पौधों को देखते हैं। पौधे विभिन्न आकार व स्वभाव के होते हैं, मतलब कुछ पौधे बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, ठीक है। कुछ पौधे बड़े व कुछ पौधे छोटे होते हैं। पौधे हरे रंग के होते हैं। सभी पौधों को बढ़ने के लिए पानी, हवा और सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है। सभी पौधों को सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है। और पौधे अपना भोजन किस तरीके से बनाते हैं? पौधे अपना भोजन भी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में बनाते हैं। और बच्चों, पौधों की पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है? पौधों की पत्तियों का रंग हरा क्लोरोफिल के कारण होता है। पत्तियों में एक ऐसा पदार्थ पाया जाता है जिसको हम क्लोरोफिल कहते हैं, ठीक है। अब हम वृक्ष के बारे में पढ़ेंगे, ट्रीज। आपने देखे ना बड़े बड़े पेड़, आम का पेड़, पीपल का पेड़, बरगद का पेड़, ये कितने बड़े बड़े पेड़ होते हैं, है ना। जो पौधे आकार में बड़े, लंबे तथा मजबूत होते हैं वो वृक्ष कहलाते हैं या ट्रीज कहलाते हैं, जैसे नीम, पीपल, बरगद, आम इत्यादि। इन वृक्षों का तना मजबूत होता है, मतलब बहुत ताकतवर होता है, मजबूत होता है तथा जड़ें जमीन में गहराई तक फैली होती हैं। जड़ें इनकी बहुत गहरी होती हैं। ये पौधे बिना किसी सहारे के लंबे समय तक खड़े रह सकते हैं। आपने देखा है ना, अपने आपके घर में, गांव में पीपल का पेड़ कितने कितने पुराने होते हैं, आम का पेड़ भी कितना पुराना होता है, है ना। तो जो ये बड़े बड़े पेड़ होते हैं इनको हम क्या कहते हैं? वृक्ष, है ना। वृक्ष वृक्ष हमें शुद्ध वायु भी देते हैं, प्योर वायु हमें वृक्ष के द्वारा मिलती है। अब हम पढ़ेंगे झाड़ियों के बारे में। झाड़ियाँ किसे कहते हैं या श्रब्स किसे कहते हैं? S H R U B S, shrubs, ठीक है। वृक्षों से छोटे पौधे झाड़ियाँ कहलाती हैं। इनमें बहुत सी शाखाएं होती हैं। शाखाएं मतलब कि ब्रांचेज होती हैं। ये शाखाएं जमीन के निकट उगती हैं। इनका तना कमज़ोर होता है। ये वृक्षों की तरह लंबे समय तक जीवित नहीं रहते हैं, है ना। इनमें बहुत से पौधों में कांटे पाए जाते हैं, जैसे गुलाब, गुड़हल, कपास आदि। जैसे आपने देखा कि आम के पेड़ को हम क्या कहेंगे? वृक्ष कहेंगे। ऐसे ही रोज़ गुलाब का पेड़ जो होता है, आपके बगीचे में लगा होता है, हमारे स्कूल में भी लगा हुआ है, गुलाब का पेड़ है है ना? और उसको हम पेड़ नहीं कहेंगे, गुलाब की झाड़ी कहेंगे। गुलाब की झाड़ी, गुड़हल का फूल, कपास का फूल तो ये सब क्या है? झाड़ियाँ। इनको हम कहते हैं श्रब्स। ये आपको चित्र में भी दिखाया, देखो ये गुड़हल का है, ये गुलाब का है, ये कपास का है है ना? तो इनके पौधों को हम कहते हैं shrubs, S H R U B S, shrubs. अब इसके बाद हम पढ़ते हैं शाक या हर्ब्स। शाक किसे कहते हैं? बहुत छोटे पौधे शाक कहलाते हैं। इनका तना कमज़ोर तथा मुलायम होता है है ना? ये पौधे एक ही मौसम में जीवित रह सकते हैं, इसलिए इनको हम क्या कहते हैं? मौसमी पौधे भी कहते हैं। जैसे केले का पौधा लंबा होता है लेकिन वह शाक है है ना? शाक के अन्य उदाहरण हैं जैसे टमाटर, पुदीना, पालक तथा अन्य पुष्प व सब्जियों के पौधे। तो टमाटर क्या है? शाक है, ठीक है। पालक क्या है? शाक है। केले का पेड़ भी बहुत लंबा होता है लेकिन वह भी शाक है, है ना? हर्ब है। ये सब्जियाँ होती हैं हमारी, पालक है, सॉफ्ट, ये मौसमी पौधे होते हैं। मौसमी पौधों का मतलब होता है कि ये किसी निश्चित मौसम में ही उगेंगे, है ना? और ये पौधे एक ही मौसम में जीवित रह सकते हैं, ठीक है। तो टमाटर हो गया, पुदीना हो गया, पालक हो गया, इनको हम कहेंगे शाक या हर्ब्स। इसके बाद अब हम पढ़ेंगे क्लाइंबर्स, है ना? क्लाइंबर्स किसे कहते हैं? क्लाइंबर या लताएं। वे पौधे जो जमीन के साथ साथ उगते हैं तथा जिन्हें खड़ा होने के लिए सहारे की आवश्यकता होती है, लताएं कहलाती हैं, है ना? अंगूर की बेल होती है, जैसे बेल, इन पौधों के तने बहुत ही कमज़ोर होते हैं, इनको कुछ सहारे की ज़रूरत होती है। ये पौधा एक भी मौसम तक जीवित, मतलब एक ही मौसम तक जीवित रहते हैं, जैसे मटर, मनी प्लांट, अंगूर की बेल, ठीक है। ये बहुत ही कमज़ोर होते हैं, इनको हमें सहारा देने की ज़रूरत होती है। जैसे अंगूर की बेल, हम अंगूर का पेड़ लगाते हैं, क्लाइंबर लगाते हैं, तो उसके रस्सी बांधते हैं ना उसके सहारे के लिए, तो ये होती है लताएं, या इसको इंग्लिश में कहते हैं क्लाइंबर्स, है ना, क्लाइंबर्स। एक बात आप ये भी जानिए, कोलकाता के वनस्पति बाग में आप कई सौ वर्ष पुराना बरगद का पेड़ देख सकते हैं। जैसे मैंने पेड़ के बारे में बताया था आपको, ट्री के बारे में, कि बहुत पुराने पुराने होते हैं, तो कोलकाता में एक बॉटनिकल गार्डन है, उसके अंदर बरगद का एक बहुत पुराना पेड़ है, ठीक है। अब इसके बाद हम पढ़ते हैं ज़मीन पर पड़ी रहने वाली बेल। बेल भी कई तरह की होती है, जैसे अंगूर की बेल होती है वो तो सहारा देकर ऊपर चढ़ती है, है ना। ऐसे ही होती है ज़मीन पर पड़ी रहने वाली बेल या क्रीपर्स।
ये क्या होती है? वे पौधे जो ज़मीन पर पड़े रहते हैं, बेल हैं, है ना? और जो सहारा लेकर ऊपर चढ़ती हैं वो क्या है? लताएँ, क्लाइंबर्स या लताएँ। और ज़मीन पर पड़ी रहने वाली बेल क्या होती है? तरबूज, खरबूजा, खीरा, काशी फल, लौकी, है ना? करेला, ये देखो ये तरबूज, खीरा, करेला, ये सब चीज़ें, ये ज़मीन पर पड़ी रहने वाली बेल हैं, इसलिए हम इनको क्या कहते हैं? क्रीपर्स। इसके बाद आता है हमारा कांटेदार पौधे या thorny plants, T H O R N Y, thorny plants, है ना, कांटेदार पौधे। इनमें इसके शरीर पर कांटे होते हैं, जैसे कैक्टस का पेड़ होता है ना, कैक्टस का पेड़ क्या है? कांटेदार पौधे। ये कैसे स्थान पर पाए जाते हैं? गर्म तथा रेतीले स्थानों पर उगने वाले पौधे कांटेदार पौधे कहलाते हैं। इन पौधों को बहुत ही कम पानी की आवश्यकता होती है। इनमें कांटे पाए जाते हैं जो जानवरों से इनकी रक्षा करते हैं, है ना। कांटे होने के कारण ही पशु इनको खाते नहीं हैं और इन पौधों में न तो तना होता है और न ही पत्तियाँ होती हैं। इसका उदाहरण कैक्टस, जैसे आपने देखा होगा ना गमलों में कैक्टस लगाते हैं तो उसमें बहुत ही कम पानी देने की आवश्यकता होती है और इसके ऊपर क्या क्या होता है? कांटे लगे होते हैं, है ना। इसके बाद हम पढ़ेंगे पानी में उगने वाले पौधे। कुछ पौधे जो हैं वो पानी में उगते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? वाटर और aquatic plants, A Q U A T I C, aquatic plants. जो पौधे पानी में पाए जाते हैं उनको हम कहते हैं एक्वेटिक प्लांट्स, जैसे कमल, सिंघाड़ा, है ना। वे पौधे जो पानी में उगते हैं उनको हम पानी के पौधे कहते हैं। इनकी पत्तियां पानी के ऊपर तैरती रहती हैं। उदाहरण क्या है? जैसे कमल, सिंघाड़ा आदि, है ना। अब इसके बाद हम पौधों की आयु के बारे में बात करते हैं। विभिन्न पौधों की आयु भिन्न भिन्न होती है। भिन्न भिन्न का मतलब क्या है कि अलग अलग होती है, है ना। कुछ पौधों की आयु बहुत कम होती है। आयु का मतलब क्या होता है? एज, एज, है ना। कुछ पौधों की आयु बहुत कम होती है, है ना, कुछ की बहुत अधिक होती है। कुछ पौधों की आयु बहुत ज़्यादा होती है, कुछ ही कुछ पौधों की आयु बहुत कम होती है, कुछ ही महीनों तक जीवित रहते हैं, है ना। बरगद, नीम, पीपल आदि वृक्षों की आयु बहुत ज़्यादा होती है। भिंडी, सूरजमुखी तथा बंद गोभी की आयु बहुत कम होती है। ये मौसमी पौधे हैं, है ना।
अब हम इस लेसन की कुछ एक्सरसाइज करते हैं। पहले है हमारे एमसीक्यूज, सही विकल्प पर निशान लगाओ। पहला है हमारा, पौधों को बढ़ने के लिए आवश्यकता होती है। तो पौधों को बढ़ने के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है? सूर्य के प्रकाश की, है ना। पालक कैसा पौधा है? पालक शाकीय पौधा है। वृक्ष के तने कैसे होते हैं? वृक्ष के तने मजबूत होते हैं। केला वृक्ष है या जड़ी बूटी? तो केला क्या है? केला शाक है, है ना, केला शाक है। अब है हमारे रिक्त स्थान। कुछ पौधे बड़े व कुछ पौधे छोटे होते हैं। वृक्षों से छोटे पौधे क्या कहलाते हैं? झाड़ियाँ कहलाते हैं, है ना। केले का पौधा क्या है? शाक होता है। कांटेदार पौधों में तना नहीं होता है, है ना। कांटेदार पौधों में तना नहीं होता है, उसके शरीर पर क्या होते हैं? कांटे होते हैं। अब हम ये उदाहरण वाला क्वेश्चन करेंगे कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है वृक्ष, झाड़ी, बेल। तो आपको यहाँ पे वृक्ष के तीन उदाहरण लिखने हैं। वृक्ष आपको समझ में आ गया, जो बड़े पौधे होते हैं वो वृक्ष होते हैं। जैसे उदाहरण आम, नीम, पीपल। झाड़ी का उदाहरण क्या है? गुलाब, गुड़हल, कपास, है ना। बेल का उदाहरण क्या है? मटर, अंगूर, मनी प्लांट, ठीक है। इसके बाद अब हम करते हैं सही विकल्प पर सही का निशान लगाओ और गलत पर गलत का, ठीक है। वृक्ष लंबे तथा मजबूत होते हैं, ये कैसा है हमारा? ये हमारा सही है, राइट। वृक्षों से बड़े पौधों को हम क्या कहते हैं? झाड़ियाँ कहते हैं। नहीं, वृक्षों से बड़े पौधों को झाड़ियाँ नहीं कहते हैं, ये है गलत। जमीन पर पड़े रहने वाले पौधों को हम क्या कहते हैं? बेल कहते हैं, है ना। और पानी में उगने वाले पौधों को हम क्या कहते हैं? जलीय पौधे कहते हैं, ठीक है। तो आज हमने वृक्ष के बारे में पढ़ा, शाक के बारे में पढ़ा, झाड़ी के बारे में पढ़ा, बेल के बारे में पढ़ा, जो ज़मीन पर पड़ी रहने वाली बेल होती हैं, है ना, कुछ चढ़ने वाली लताएं होती हैं। तो इन सब चीज़ों की हमने जानकारी प्राप्त करी। अब ये एक्सरसाइज आप लोग कॉपी पे करिएगा।